prashant kishore जी वो सब घाट का पानी पिए हुए हैं।
हाँ।
आप ये चीज़ जाने ना, प्रधानमंत्री के साथ में चले हैं, मुख्यमंत्री के साथ में चले हैं, अन्य राज्य में भी ये मैंने चले हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। नौ राज्यों के सीएम को उन्होंने बनाया,
हाँ, वो अपना संचालन किए हैं और सब घाट का पानी पिए हुए हैं।
तो सब घाट का पानी पिया है। हम्म।
और बिहार में ना जाने उनका कौन सा पानी का स्वाद लग गया।
अच्छा।
हाँ, जो prashant kishore जी जो है खुलकर जो है जन स्वराज का जो अपना उदय किए हैं, हाँ, बिहार में, तो आने वाला समय में बिहार के लिए कुछ होगा।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
अगर यदि आप नहीं prashant kishore जी कर सकेंगे तो ये जान लीजिए कि बिहार में न्याय कोई नहीं कर सकेगा।
हम्म। हम्म।
हाँ, न्याय कोई नहीं कर सकेगा, ये हमारा मानना है, क्योंकि सत्तर साल से जमीन संबंधी ऐसा लचर पचर कानून बनाया है हमारे न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, जिनको हमने शक्ति दिया, जिनको हमने तनख्वाह दिया कि हमारी संपत्ति, हमारी जान माल की रक्षा सुरक्षा, सारा चीज़ मर्यादा आपके हाथ में है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म।
आपके हम संविधान के मुताबिक चलने वाला लोकतांत्रिक देश में, हाँ, जनता मालिक कहते हैं, फिर मालिक रोड पर न्याय के लिए भटक रहा है और नौकर जो है एसी में बैठ कर ऐश कर रहा है, तो क्या इसको कानून राज कहिएगा?
हम्म। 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 हम्म।
जमीन महाघोटाला का जो हमने हमेशा आवाज़ उठाया है, हाँ, पूर्णिया से, तो आज बहुत मैं गौरव महसूस कर रहा हूं कि वही आवाज़ सेम अशोक ठाकुर का prashant kishore जी जो वहां से पटना से लाखों का भीड़ में जो वो संबोधित किए हैं, तो मैं उनकी बातों को जो सुना तो मैं लगा कि, कि ये prashant kishore जी ज़मीन संबंधी कुछ ना कुछ करेंगे और जहां तक होगा अशोक ठाकुर का तो मैं भी उनको सहयोग करूंगा, क्योंकि ज़मीन का जो भी हम जानकारी है, आज बिहार सरकार के पास हिम्मत नहीं है कि आज हमारे सामने बैठ जाए।
हम्म। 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 अच्छा।
लेखा जोखा सरकार के पास होता तो सरकारी ज़मीन बिक रहा है, अवैध कब्जा हो रहा है, सरकार मुंह देख रहा है, तो इसका मतलब है कि रजिस्टर वन से आपका मिलान नहीं है।
हम्म। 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 अच्छा।
आप आए और उन्नीस सौ पचास में बोले ज़मींदारी भेस्ट हो गई, तो आप जो रिकॉर्ड बनाए तो कौन ज़मींदार की है, कितनी ज़मीन आपके अंदर में आया और ज़मीन कितने प्रकार की है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे आप कहते हैं गैर मजरुआ, खास महल, खास खेसरहीन, तो ये सरकारी खाता, ये अनाबाद बिहार सरकार।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
आप बिहार में सरकारी ज़मीन का एक ही खाता और जितने सर्वे में खेसरा और मौजा है उसकी अंकित कीजिए, लेकिन बिहार सरकार की खाता एक होनी चाहिए।
अच्छा। हम्म।
prashant kishore जी तो खुल के नहीं बोले क्योंकि बिहार में आपको माफियाओं का राज है, भूमाफियाओं का, तो उनको वो उनको भी खुल के बोलना चाहिए कि हाँ हमारी सरकार आती है तो भूमाफियाओं की खैर नहीं है और गरीबों को न्याय मिलेगा जमीन संबंधी।
अच्छा। अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म। एक चीज पूछेंगे हम कि prashant kishore जी ने कहा कि ट्रिपल एस, शराबबंदी, स्मार्ट मीटर, सर्वे हो गया, जमीन का सर्वे, तीनों डूब जाएगा लेके।
जी
तो अगर इन तीनों को देखा जाए तो कैसे लेके डूब जाएगा? लोग करें स्मार्ट मीटर आया, चलो भाई कम से कम ट्रांसपेरेंसी आ गया, लोगों को बिल दिखेगा अपना, चोरी चोरी नहीं होगा। शराबबंदी तो बोल रहे हैं लोग है, है ये है, जमीन का सर्वे होगा तो लड़ाई झगड़ा खत्म हो जाएगा, तो डूबेगा कैसे?
देखिए,
बीते दिनों दो अक्टूबर को पटना के वेटनरी कॉलेज के कैंपस में जनसुराज पार्टी का स्थापना अधिवेशन था, पार्टी का गठन होना था और बिहार में एक नई पार्टी का गठन हो चुका है जिनका नाम जनसुराज है। और आपको बता दें कि दो अक्टूबर का जब पार्टी का गठन हो रहा था तो prashant kishore जी सभा को संबोधित कर रहे थे। लाखों लोगों की भीड़ थी, उस लाखों लोगों की भीड़ में prashant kishore जी एक बात कही जो कि अभी सोशल मीडिया पर सेंसेशन बना हुआ काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार का जो राजनीतिक करियर है वो ट्रिपल एस के कारण ले दे के डूब जाएगा। और ट्रिपल एस का मतलब क्या? पहला एस का मतलब शराबबंदी, दूसरा एस का मतलब हो गया स्मार्ट मीटर, तीसरा एस का मतलब हो गया जो ज़मीन का सर्वे है। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा ये तीनों चीज़ जो है लेकर उसको 25 में लेके डूब जाएगा, क्योंकि इसमें कहीं ना कहीं पूरी तरह से हेर फेर होता है। और ऐसे में एक चीज़ उन्होंने और बारीकी से उस खबर को उठाया जो कि बिहार में जो ज़मीनी समस्या आप देख रहे हैं बड़े पैमाने पे है, परेशान है लोग, उनको लेकर उन्होंने एक बात कही। और आप लोगों ने सोशल मीडिया के माध्यम से सुना होगा कि प्रशांत किशोर जी कह रहे हैं कि सरकार हमसे पूछ रही है कि तुम बताओ ज़मीन किसका है, यानी कि रजिस्टर वन की हम बात कर रहे हैं। और उनको उन्होंने आवाज़ उठाया और उन्होंने लोगों को बताया कि सरकार से आप पूछिए कि रजिस्टर वन कहाँ है, कौन है मालिक। लेकिन नीतीश कुमार उल्टे पूछ रहे थे। हमारे साथ आप सब जानते हैं पूर्णिया से अशोक ठाकुर हैं और ज़मीनी लड़ाई पिछले पाँच साल से लड़ रहे हैं। और अभी आपको बता दें कि कहीं ना कहीं ऐसा महसूस हो रहा है इनके बातों को प्रशांत किशोर जी ने ले लिया है और पूरी गंभीरता से इन्होंने लिया है और ये मुद्दा लगातार ज़मीन का उठा रहे हैं और रजिस्टर वन की भी सरकार से मांग कर रहे हैं और इन्हीं के बातों को उठाया और पटना से लाखों लोगों के बीच उन्होंने उठाया, लोगों ने सुना। सीधा बातचीत करेंगे, क्या तालमेल है, कभी बात भी हुई है, क्या लगता है प्रशांत किशोर जी दो अक्टूबर को इतना बड़ा बात, जो बात आप कह रहे थे कि सरकार रजिस्टर वन दिखाए, वन दिखाए, कौन मालिक है, वो बात प्रशांत किशोर जी ने उठा लिया आपके बातों को।
देखिए, सबसे पहले तो मैं प्रशांत किशोर जी को धन्यवाद देता हूँ कि आपने ज़मीन संबंधी हाँ जो भी आपने कथन कहा है, हाँ लग हाँ जी जी मैं भी सुना हूँ लाइव में वो उन्होंने कहा है कहा है कि रजिस्टर वन से जो है उनका कोई मिलान नहीं हो रहा है ज़मीन का कहीं, और स्थल पर जाकर आप पूछते हैं कि ये ज़मीन किसकी है, तो ये तो सरकार को बतानी चाहिए ना।
हाँ, आपने सुना है क्या कहा? क्या कहा?
जो सरकार रजिस्टर पंजी टू बनाया है तो उनको ना मालूम है कि इस खेसरा में किन की कब्जा था।
अच्छा।
ये खेसरा जो है बिहार सरकार है, ये खेसरा जो है फलना बाबू का है, ये ये खेसरा खाता फलना जी का है, ये तो आपका है, आप सरजमी में स्पेशल सर्वे करवा रहे हैं।
हाँ।
तो हम शुरू से ज़मीन संबंधी जो भी जानते हैं उस पर हम आवाज़ उठाते आए हैं।
हम्म।
तो प्रशांत किशोर जी का जो हमने लाइव में बात सुना ज़मीन संबंधी, तो मुझे लगा कि इसमें कुछ दम है।
हम्म। हम्म। हाँ।
जो ज़मीन संबंधी ये अगर आते हैं हाँ बिहार में, तो ज़मीन संबंधी ज़रूर है कि गरीब गुरबा का उद्धार हो जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म। आपको बात कभी हुआ प्रशांत किशोर से? इतना बड़ा बात आपके, आपका जो एक बहुत बड़ा मुद्दा था आपके लिए, आप लड़ रहे थे, कहीं ना कहीं लोग तो थे लेकिन पॉलिटिकली कोई लोग आपके साथ नहीं थे, ऐसे में प्रशांत किशोर आपके साथ आ गया है।
जी, तो उन जैसे हमको कभी बात नहीं हुई है, लेकिन मैं उनको फॉलो करता हूँ शुरू से, और शायद हो सकता है कि हमारी जो ये गरीबों के लिए ज़मीन संबंधी भ्रष्टाचार, ज़मीन महा घोटाला का जो हमने हमेशा आवाज़ उठाया है हाँ पूर्णिया से, तो आज बहुत मैं गौरव महसूस कर रहा हूँ कि वही आवाज़ सेम अशोक ठाकुर का प्रशांत किशोर जी जो वहाँ से पटना से लाखों का भीड़ में जो वो संबोधित किए हैं, तो मैं उनकी बातों को जो सुना तो मैं लगा कि, कि ये prashant kishore जी ज़मीन संबंधी कुछ ना कुछ करेंगे।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
और जहाँ तक होगा अशोक ठाकुर का, तो मैं भी उनको सहयोग करूँगा, क्योंकि ज़मीन का जो भी हम जानकारी है, आज बिहार सरकार के पास हिम्मत नहीं है कि आज हमारे सामने बैठ जाए और वो बता दे कि हाँ ये ज़मीन का ये स्टेटस है, ये हमारी रिकॉर्ड है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा, एक एक बार पूछेंगे, रजिस्टर वन के बारे में संक्षिप्त में समझा जाए तो आप दिखाइए, बताइए दर्शकों को, क्योंकि लाखों लोगों ने पटना से सुना।
जी।
रजिस्टर वन तो लोग जान गया है भी, लेकिन कुछ लोगों को पता नहीं कि आखिर ये मुद्दा क्या था।
आज़ादी से पहले जो है रजिस्टर वन था, ठीक है, जो अंग्रेज का लेखा जोखा और हमारे जो रेवेन्यू जो उठाया जाता था अंग्रेज के द्वारा, जो लगान हम लोग देते थे, तो उससे जो है अलग रजिस्टर वन में दर्ज हुआ करता था।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और वो उसमें रजिस्टर वन में बड़े बड़े ज़मींदार के अंदर जो है सब रैयत लोग आया करता था उसमें, है ना।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो रैयत से असूली जो है ज़मींदार लोग करते थे, या किसी को जैसे अभी हाट घाट ये सब का जो है सरकार डाक करवा के देता है ना, उस प्रकार से ज़मींदार भी देता था, लेकिन उसको वो ज़मीन हो नहीं जाता था, उसका लगान आता था ज़मींदार को, आप किसी रैयत को दिए तो, जैसे मार्केट है, तो एन प्रकार से वो जो आपको प्रशा-, prashant kishore जी जो बोले तो बहुत अच्छा लगा हमको कि ये जो बारीकी से बात होनी चाहिए, बिहार सरकार को सही दिशा में काम करना चाहिए ज़मीन संबंधी, उस दिशा में काम नहीं करके ये गलत दिशा से काम करते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आज मान लीजिए कानून भी जो भी बनाए हैं ज़मीन संबंधी, तो अगर लेखा जोखा सरकार के पास होता तो सरकारी ज़मीन, अ, बिक रहा है, अवैध कब्जा हो रहा है, सरकार मुंह देख रहा है, तो इसका मतलब है कि रजिस्टर वन से आपका मिलान नहीं है।
हम्म। अच्छा। हम्म। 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 अच्छा।
आप आए और 1950 में बोले ज़मींदारी भेस्ट हो गई है, तो आप जो रिकॉर्ड बनाए तो कौन ज़मींदार की है, कितनी ज़मीन आपके अंदर में आया और ज़मीन कितने प्रकार की है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे आप कहते हैं गैर मजरुआ, खास महल, खास खेसरहीन, तो ये सरकारी खाता, ये अनाबाद बिहार सरकार।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
आप बिहार में सरकारी ज़मीन का एक ही खाता और जितने सर्वे में खेसरा और मौजा है उसकी अंकित कीजिए, लेकिन बिहार सरकार की खाता एक होनी चाहिए पूरी, वो नहीं है।
अच्छा। हम्म। वो नहीं है।
आप मान लीजिए इस वार्ड में बिहार सरकार कुछ है तो उस वार्ड में बिहार सरकार कुछ है, इस जिला में बिहार सरकार का खाता खेसरा कुछ है तो उधर कुछ है।
अच्छा। अच्छा।
और ज़मीन जितने प्रकार की नाम जो तभी चल रहा था, आप जैसे देखिए वकास ज़मीन है, तो ये सब नाम कौन धरा है?
हम्म। हम्म। अच्छा।
आप आज़ादी के बाद ये सब नाम धर के जो ज़मीन को आप हड़पने का जो काम किए हैं बिहार सरकार, और रजिस्टर वन को अनदेखी करते हुए आप जो फिर रजिस्टर टू तैयार किए तो वो माफिया रसूखदार लोगों के नाम से किए।
हम्म। हम्म। हम्म।
prashant kishore जी तो खुल के नहीं बोले क्योंकि बिहार में आपको माफियाओं का राज है, भूमाफियाओं का, तो उनको वो उनको भी खुल के बोलना चाहिए कि हाँ हमारी सरकार आती है तो भूमाफियाओं की खैर नहीं है और गरीबों को न्याय मिलेगा ज़मीन संबंधी।
अच्छा। अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म। एक चीज पूछेंगे हम कि, अ, prashant kishore जी ने कहा कि ट्रिपल एस, शराबबंदी, स्मार्ट मीटर, अ, सर्वे हो गया, जमीन का सर्वे, तीनों डूब जाएगा लेके।
जी
तो अगर इन तीनों को देखा जाए तो कैसे लेके डूब जाएगा? लोग कह रहे हैं स्मार्ट मीटर आया, चलो भाई कम से कम ट्रांसपेरेंसी आ गया, लोगों को बिल दिखेगा अपना, चोरी चोरी नहीं होगा। शराबबंदी तो बोल रहे हैं लोग है, है ये है, जमीन का सर्वे होगा तो लड़ाई झगड़ा खत्म हो जाएगा, तो डूबेगा कैसे?
देखिए prashant kishore जी वो सब घाट का पानी पिए हुए हैं।
हाँ।
आप ये चीज़ जाने ना, प्रधानमंत्री के साथ में चले हैं, मुख्यमंत्री के साथ में चले हैं, अन्य राज्य में भी ये भी मैंने चले हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। नौ राज्यों के सीएम को उन्होंने बनाया,
हाँ, वो अपना संचालन किए हैं और सब घाट का पानी पिए हुए हैं।
तो सब घाट का पानी पिया है। हम्म।
और बिहार में ना जाने उनका कौन सा पानी का स्वाद लग गया।
अच्छा।
हाँ, जो prashant kishore जी जो है खुलकर जो है जन स्वराज का जो अपना उदय किए हैं बिहार में, तो आने वाला समय में बिहार के लिए कुछ होगा।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
अगर यदि आप नहीं prashant kishore जी कर सकेंगे तो ये जान लीजिए कि बिहार में न्याय कोई नहीं कर सकेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, न्याय कोई नहीं कर सकेगा, ये हमारा मानना है, क्योंकि सत्तर साल से जमीन संबंधी ऐसा लचर पचर कानून बनाया है हमारे न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, जिनको हमने शक्ति दिया, जिनको हमने तनख्वाह दिया कि हमारी संपत्ति, हमारी जान माल की रक्षा सुरक्षा, सारा चीज़ मर्यादा आपके हाथ में है।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म।
आपके हम संविधान के मुताबिक चलने वाला लोकतांत्रिक देश में, हाँ, जनता मालिक कहते हैं, फिर मालिक रोड पर न्याय के लिए भटक रहा है और नौकर जो है एसी में बैठकर ऐश कर रहा है, तो क्या इसको कानून राज कहिएगा?
हम्म। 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 अच्छा।
prashant kishore जी, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि कहाँ टाइट करना है, जो हमारे समाज में, हमारे जिला में, हमारे प्रखंड में, हमारे राज्य में और हमारे देश में किस प्रकार से कानून व्यवस्था चलनी चाहिए।
हम्म। अच्छा। हम्म।
हाँ, जब आपने आ, आ, कहा है कानून के जो सही और गलत, तो सही को सम्मान मिलनी चाहिए और गलत को जो है सजा मिलनी चाहिए।
हम्म। अच्छा। prashant kishore जी ये भी कह रहे हैं कि जमीन सर्वे जो है ना, एक बड़ा विवाद का घर है, सर्वे का समर्थन वो नहीं कर रहे हैं और इसलिए नहीं कर रहे हैं, बोल रहे हैं जमीन सर्वे होगा, कोई ऐसा घर नहीं है जहां पर एकदम हर दिन लाठी डंडा नहीं चलेगा, मर्डर नहीं होगा।
और आपने जी अभी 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 आपने कहा कि तीन ट्रिपल एस, ठीक है, सुनिए ट्रिपल एस, तो मैं इसका खंडन कर देता हूँ।
तो क्या कहें? जी, शराबबंदी, स्मार्ट मीटर, हाँ। हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार जी, आप तो काम बहुत ही अच्छा किए थे, ये कानून लाए शराबबंदी की, अच्छा है, स्मार्ट मीटर का लाए, अच्छा है, और आप जो ज़मीन सर्वे का भी लाए वो भी अच्छा है।
अच्छा। हम्म। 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 अच्छा।
लेकिन खराब कहाँ है, जो prashant kishore जी जो पकड़ लिए इनका नब्ज कि आप मालिक है, आदेश कर देते हैं, आलसी हैं आप, काम में आपका कोई तरह का एक्शन जमीन संबंधी नहीं देखना है जी।
हम्म। अच्छा। हम्म। नीतीश कुमार आलसी हैं।
वो जो है वो अपना जमीन संबंधी कानून व्यवस्था जो है जितने को सौंपे हैं, हाँ, बड़े अधिकारी को, जैसे अभी सिद्दीप लांडे जी को आप आए आईजी साहब पूर्णिया को सुधार रहे थे और आप अचानक जो है आप भेज दिए कहाँ, पटना।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
क्या जरूरी था, क्या जरूरी था?
अच्छा। हाँ।
कहीं तो उनको ये करने, काम ना कर रहा था, काम करने वाला था ना, तो आज परमंडलीय सुधारने में लग गया था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
आज हमारा चीज़ पूर्णिया उदय होता तो आप इसका मतलब है कि पूर्णिया को डुबा रहे हैं।
हम्म। अच्छा।
ये सब बंद होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
बंद होनी चाहिए।
माफियाओं पर कार्रवाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? आपसे पूछते हैं पूर्णिया वासियों, बिहार वासियों, क्या माफियाओं को गलत के गलत के विरुद्ध कार्रवाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
हाँ। बिल्कुल होनी चाहिए।
आज मुट्ठी भर आदमी के लिए पूरा समाज परेशान हो तो वैसे आदमी पर कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
और आप मुट्ठी भर आदमी को लेकर और पूरे समाज पर हुकूमत करते हैं, ये गलत बात है।
हम्म।
न तो आपको आ, कुछ यहाँ का जानकारी है, बाहर से आते हैं, आ, वोट में उठ जाते हैं और यहाँ का कुछ जानकारी नहीं है, आप अनाप शनाप कानून बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए हाँ, न्यायपालिका, विधायिका और कार्यपालिका, ये तीनों का दायित्व बनता है कि कानून टाइट। आज जमीन संबंधी मेन जो विवाद है, आज जो पकड़े हैं, खुल कर तो नहीं बोले हैं, लेकिन prashant kishore जी से निवेदन करते हैं कि जमीनी मुद्दा आप उठाइए, जो कि बिहार में एक कोण के तरह हाँ सभी को लगा हुआ है, लेकिन कोई बोलता नहीं, क्योंकि
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। अच्छा। हाँ। आप इसका समर्थन करते हैं, बोल रहे हैं जो लड़ाई झगड़ा होगा हम मुद्दे की बात करेंगे, तो वो इसका समर्थन नहीं कर रहे हैं जमीन सर्वे का, आप करते हैं?
जमीन सर्वे में वो जो बात बोले
आपको लग रहा है कि लड़ाई झगड़ा हो सकता है, मार पछाड़ होगा?
नहीं, जमीन संबंधी में अगर सरकार चाहेगा तो मार झगड़ा क्यों होगा? हम तो सीधा कह रहे हैं कि जितने भी कागज नहीं है भूमि सर्वे करवा रहे हैं ना, आप डालिए उसका और स्थलीय पर भी आइए, किसका कब्जा में है, किसका है, कैसे है, उसको छोड़ दीजिए, पहले उसका नाम चढ़ाइए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
अगर वो कागज देता है तो ठीक है, उसका कागज का वेरिफिकेशन कीजिए।
हम्म। हम्म।
और वो जमीन अगर सरकारी है, कब्जा है, तो आप उसको ऐसा कागज बना के दीजिए, हटाइए मत, और कार्रवाई आप माफिया पर कीजिए जो मार्केट में बड़ा बड़ा जो है प्लॉट को घेर कर मार्केट बनाकर चला रहा है, वो कि कौन किया है?
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
आपका जनप्रतिनिधि जो जिनको पावर दिए हैं उसका चल रहा है, और यहाँ आपको प्रशासन को काम करने में बाधित करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज अशोक ठाकुर इतना बोला, जमीन का मुद्दा उठाया, सरकार निर्णय भी किया कि सर्वे करवाएंगे, और मेरे पास लिखा हुआ है, हम सर्वे के लिए लिखे, सर्वे का आदेश भी हुआ मेरे पास, तब ये सर्वे हुआ है।
अच्छा। हम्म। हाँ। हम्म। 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 अच्छा।
और मैं सरकार को मैं सहयोग करना चाहता हूँ कि आप इस नियम से सर्वे करें, आप बैठे एक बार, आवे बड़े पदाधिकारी आवे बैठे और हमसे राय मशवरा ले।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मेरा राय मशवरा खर गलत होगा, अगर मेरा आरोप गलत होगा और मैं जांच में सहयोग नहीं करूंगा तो आप मुझे फांसी दे दीजिएगा।
ट्रिपल एस में अगर हम बात करें स्मार्ट मीटर, इसको लेकर क्या तकलीफ है? लोग विरोध कर रहे हैं, प्रशांत किशोर जी भी तो बोल दिए।
आप जैसे कि स्मार्ट मीटर में स्मार्ट मीटर में नीतीश कुमार जी का सुधार करने की ज़रूरत है।
अच्छा।
क्या कि आज स्मार्ट, पहले हमारे पास मीटर लगा हुआ करते थे, उसमें ढाई सौ, दो सौ, डेढ़ सौ किसी का बिल आता था, और आप स्मार्ट मीटर लगाए हैं और इसमें पैसा रिचार्ज किया जाता है, तो हम बिजली कैसे जलाएं नहीं जलाएं वही चीज़ जल रहा है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
और एक बॉल बढ़ा होगा, एक पंखा बढ़ा होगा, परिवार बढ़ा है, तो मान लीजिए कि ढाई सौ आता है, तीन सौ आएगा।
हम्म। अच्छा।
लेकिन आप जो वो पैसा जो कट कर बिजली बोर्ड में जल रहा है मीटर में, और घर में लाइन नहीं है और माइनस में भी चला जाता है।
हम्म। हम्म।
तो आज हमारे कहने का मतलब है सो सुधार कीजिए।
सुधारने की आवश्यकता।
हाँ, आप एक देखिए कि उसका यूनिट कितना है और उसका कितना होना चाहिए।
अच्छा।
जब आपका हाँ, आ, हमको भी बहुत पैसा लग रहा है जी।
आपके आपके घर में लगा है स्मार्ट मीटर? लग रहा है आपको?
अच्छा।
अरे लगभग दो हज़ार ढाई हज़ार महीना लग रहा है, जबकि उतना चीज़ है नहीं।
अच्छा।
चार गो पाँच गो पंखा है, ये है, वो भी हरदम नहीं ना चलाते हैं।
अच्छा अच्छा।
ये सब लेके जो है आपको मुख्यमंत्री जी को स्मार्ट मीटर अगर जो तो तीनों एस पर अगर यदि आप अपना जो आदेश निर्देश किए हैं और हाँ उसको कायम करना चाहते हैं तो तीनों में सुधार होना चाहिए।
हम्म, तीनों एस पर। ट्रिपल एस। हाँ।
जब शराबबंदी किए हैं तो पूर्णबंदी होना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
आज शराब जहाँ तहाँ मिल रहा है, कौन दोषी है?
सरकार दोषी है।
हाँ सरकार दोषी है, क्योंकि आप जो बैठाएं उस थानेदार को, आज बैठाएं उस एसपी को, आज बैठाएं उस डीजीपी को।
हाँ। हाँ। हम्म। नीतीश कुमार सर्वे करा रहे हैं। चुनाव से, लोकसभा चुनाव से पहले ही शुरू हुआ था, बीच में रुक गया था, लेकिन अंत, अंतिम चरण में सर्वे हो रहा है। और इस बात को लेकर हुआ कि आप जांच कर रहे हैं कि भाई शराबबंदी जो हुआ, कितना लोग शराब पीना छोड़ दिया और सामाजिक सुधार कितना हुआ, सर्वे करा रहे हैं।
ना ये बात तो सत्य है कि शराब पीना आदमी बहुत कम किए हैं। जैसे ओपन मिलता था तो जहें तहें पी के गाली गलौज मारपीट वगैरह वगैरह होता था।
हाँ।
हम लोग भी सरजमी का आदमी हम लोग भी जानते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारा उनसे व्यक्तिगत मुख्यमंत्री से कोई दुश्मनी नहीं है, जातिगत या व्यक्तिगत।
हम्म। अच्छा। हाँ।
हाँ, आपकी नीति अगर गलत चलिएगा तो मैं आपके विरोध बोलूँगा।
हम्म। अच्छा।
अगर आप जैसे prashant kishore जी सही बोलें तो हमने उनको सपोर्ट किया।
हम्म। किन चीज़ों को और prashant kishore जी को काम करना चाहिए, खास करके जमीनी लड़ाई आप लड़ते हैं, उसी मुद्दे पर बात करेंगे।
सबसे
क्या संदेश रहेगा, ये वीडियो prashant kishore जी तक पहुंचता है, हम शेयर भी करेंगे, उन तक ट्वीट भी करेंगे, तो क्या रजिस्टर वन की तो उन्होंने मांग किया, उठाया, बात किया, और क्या लगता है करना चाहिए बात उनको?
जी जी देखिए, मैं prashant kishore जी से निवेदन कर रहा हूं कि सबसे पहले बिहार में आप ज़मीनी मुद्दा को सब प्रथम में रखिए, क्योंकि हर एक इंसान को ये ज़मीन का जो है झमेला है और ये झमेला में वो बोल नहीं पाता है और वो शोषण होता है।
अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म।
सबसे पहले तो आप इसको जो है ठीक करने की, और ये जो गलत जितना भी भ्रष्टाचार हुआ है पूर्व का, जितने भी मंत्री है, आपका अधिकारी है, जो गलत किए हैं, सिस्टम को गलत आप सही करने के लिए बैठे हैं, गलत करने के लिए नहीं बैठे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप गलत किए हैं उसकी जांच करवाकर, हाँ, हम prashant kishore जी को भी सहयोग करेंगे। और मैं निवेदन करता हूं कि ज़मीन संबंधी हर बिहार में सभी का कागजात दुरुस्त हो, तंदुरुस्त हो, और यहाँ 2025 से हाँ हाँ जो उनका कागज़ जो तैयार हो वो एकदम सही हो और उसको कोई मिटा नहीं सकता है, ना कोई झुका सकता है, ना कोई गरीब को भगा सकता है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और मैं न्यायालय से भी निवेदन करता हूँ कि तमाम जितने भी न्यायालय में ज़मीन संबंधी विवाद हैं, हाँ, मैं आपसे निवेदन कर रहा, आग्रह कर रहा हूं कि आप डीएम को पार्टी बनाते हुए और ज़मीन की सारा दस्तावेज की मिलान करते हुए आप कीजिए, ताकि कोई भी व्यक्ति अगर यदि अपील करते हैं आपके डिग्री के विरुद्ध और चैलेंज करते हैं तो आपको जवाब देना होगा, क्योंकि आप जज साहब हैं, आप सही करने के लिए बैठे हैं, गलत करने के लिए नहीं।
हम्म। हाँ। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।
गलत जो करेगा वो किसी भी पद पर बैठा रहेगा। मैं अशोक ठाकुर विरुद्ध हंड्रेड परसेंट करता रहूंगा और करूंगा और करता रहूंगा।
चलिए, बाकी ये हमारे साथ अशोक ठाकुर जी हैं, आदिवासी कल्याण समिति से आते हैं। लगातार आपने हजारों वीडियोज़ इन, इनका आपने देखा होगा जो कि ज़मीनी संबंधित लड़ाई लड़ते हैं। और ख़ास बात ये था आज के दिन में जो हमने इनसे बातचीत करी कि इनके बातों को प्रशांत किशोर जी ने एकदम गंभीरता से लिया है। जो बात हल्के में लोग ले रहे थे कि अशोक ठाकुर जी पूर्णिया से ऐसे बोलते हैं, अनसर्ट बकते हैं, लेकिन अब जो है ना पूरे बिहार की राजनीति गर्म हो गई उस मुद्दे पर। कौन मुद्दा? जमीनी मुद्दा और रजिस्टर वन की जो बात है। और आप सबने उस वीडियो को आपने भी सुना होगा, प्रशांत किशोर जी की बातों को सुना होगा। बाकी ट्रिपल एस की जो हमने चर्चा करी, इसको लेकर आप लोग बिहार से हैं तो क्या राय रखते हैं? जिस तरह से प्रशांत किशोर जी ने कहा कि 2025 में ट्रिपल एस, शराबबंदी, जमीन का सर्वे, स्मार्ट मीटर, उनके राजनीतिक करियर पर जो है ना कील ठोका चला जाएगा, इन्होंने जो कहा है इस बात पर आप अपना क्या राय रखते हैं? अपनी राय, अपना प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर लिखिएगा।